चलिए देखते हैं बागे कल कहां तक हमने काम किया था तो साथ हमने डेटा दिखा दिया था आज कुछ और करते हैं यूटिलीटी के अंदर आता हूं मैं आइकन्स में और यह इसको मैं करूँगा ऐसे कापी और ऐसे पेस्ट ऐसे पेस्ट और यह डेलीट वाला जो आइकन है इसको मैं एप ऐसे और इसको मैं यहां पे कर दूँगा हो जाना ऐसे सेलेक्ट करें कर दूँगा पेस्ट और चेक वाला आइकन जो है वो है सक्सेस का आइकन तीर का निसान है मैं दिखा देता हूँ आप लोगो तो उस तीर का निसान कैसा दिखता है मतलब तो देखो इस पर डबल क्लिक किया ते निसान है डिलीट वाला और इस पर डबल क्लिक मैंने किया तो यह निसान है चेक आइकन तो यही मैं कर रहा हूँ जो है इसको मैं करूँगा कैंसल और इसको मैं यहाँ पर केस्ट कर दिया है अब यहां वे मैं कर देता हूं success a.s.u.c.c.e success and a.s.c.e icon और इसको मैं कर देंगा error icon अब इसको कर देता हूं मैं delete record हो रहा है ना हो रहा है हो तो रहा है अब इसके बाद आता हूं मैं utility folder में right click एक interface और बनाई लेते हैं एक बनाता हूं मैं interface m.s.s.a.g.message message नाम से मैंने बना दिया एक interface और इसके अंदर मैं दो ठो method बनाना चाह रहा हूं public static एक वाइड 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 सक्सेस इस यू सीजी सक्सेस इसमें कुछ parameter लोगा मैं एक parameter तो मैं component लेता हूं इसके बाद मैं क्या ले लूँगा मैं इसके बाद मैं मैंसेज ले लेता हूं इसके बाद मैं क्या ले लूँगा टाइटल ले ले लूँगा लास इतना या वह क्या चाहिए इतना से तो काम होई जाएगा अब हमें क्या करना है आप सोच रहों कि मैं क्या आचानक से करने लगा जे ओपी जे ओपसन पे डाट सो मैसेजज डायलोग चाहिए सलो मैसेज डायलोग उनमा क्लिक कर देता हूं सबसे पहले मेरे को चाहिए कंपोनेंट यह वाला पाइरेंट कंपोनेंट का अबजेक्ट चाहिए होता है दूसरे में क्या देंगा message दूसरे में message देता हूँ तीसरे तीसरा parameter भी होता है तीसरा parameter में button देंगा जे option pane dot ok option ok underscore option और फिर चौथा parameter में क्या देंगा icon तो new image और इसको में क्या देंगा icon यूटिलीटी वाला icon के में बात कर रहा हूँ इस icons के अंदर देंगा मैं success वाला यह है success icon अब मैं यहाँ पर आगे control space मार रहा हूँ कुछ नहीं मैंने एक ठो यहाँ पर छोड़ा है कॉमा देता हूँ मैं यहाँ पर और यहाँ पर कर देता हूँ मैं title title कर दिया आपको मैं यहाँ पर copy paste करता हूँ ऐसे और दिखाता हूँ यह देखो तो यहाँ पर है method यहाँ वही method मैंने किया यह देख लो आप सबसे पहले component मांग रहा है फिर object मांग रहा है फिर message मांग रहा है तो मैंने वही यहाँ पर पास किया है अब जैसे मैंने success का दिया है ना अब वही success का message को copy paste करूँगा और यहाँ पर कर दूँगा error रहा हूँ और यहां पर जो पर यहाँ लीन नहीं लिखना चाहता है इतना लंबा चोड़ा मैं यहाँ पर बार बार नहीं लिखना चाहता, इसलिए मैंने यहाँ पर method बना दिया, अब इसका कोई काम नहीं है, इसको मैं cut कर दूँगा पूरा, अब मैं आ जाओंगा, कहाँ पर listener में आओंगा, और कौन से listener में, register listening, add student listener में आओंगा, क्योंकि मैंने यहाँ पर काम कुछ अधूरा छोड़े थे, अब देखो, यहाँ पर, आपको याद होगा, कि मैंने यहाँ पर सिर्फ, यह देखो, यहाँ पर कुछ नहीं किया है, यह save method क्या करेगा, मैं control दबाऊंगा, और mouse button यहाँ पे लाऊंगा, तो यदो को open declaration का option आया, इस पर मैं click कर दिया, तो देख लो, अब मैं यहाँ पर क्या return किया हूँ, true, यहाँ पर देखो यह, इसको मैं close करूँगा, यदि ps double equal to, यदि 1 है, question mark, यदि 1 return करता है, तो क्या कर दो, true, अन्य था, false, यह ternary operator का मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ, यहाँ प बात को, execute update method यदि 1 return करता है, यदि 1 return करेगा, तो क्या होगा, equal equal 1 के से हमने compare किया है, यदि यहाँ पर, one यदि यह return करेगा, तो यह true हो जागा, और यदि यहाँ पर true आता है, तो यह true हम return कर देंगे, और यदि यहाँ पर true नहीं आता है, तो यहाँ पर false return कर देंगे, इतना बाते पापस में भी आई रहा होगा आप चाहो तो ऐसे भी रिटन कर सकते हो जरूरी नहीं है लेकिन मैं ऐसे ही कर देता हूं रिटन यहां यदि यह चीज़े हैं अब यहां पर फाल्स रिटन किया हुआ है तो यह रहने तो कोई दिक्कत नहीं है अब मैं यहां पर आता हूँ अब यहां पर सेब मेथध है इसको मैं इफ के अंदर आलता हूँ इप यदि यह ट्रू रिटन किया है आप इसको ऐसे भी लिख सकते हूँ यहां पर डबल इक्वल यह आर you true size । लेकिन कोई जरूरत नहीं है लिखने की ज़śए see तो यदि युदी यह true return करता है यह method कुम हमें क्या करना है हमें message दिखाना है क्या message दिखाना है owe me ważne is यह वाला मैसेज पर मत जाना है यह वाला मैसेज पर मत जाना है यूटिलिटी पैकेज के अंदर है जो हमने इस पैकेज के अंदर बनाया है यह वाला इंटरफेस यह वाला मैसेज हमको सब्सक्राइब देखो मैं इसके अंदर आता हूं नीचे किया और ऐसे मैसे डॉट सक्से अब हमें add student component मतलब add student form के अंदर दिखाना है message तो यह मैंने डाल दिया अब बोल रहा है message बताओ क्या क्या तो यहाँ पर record save save asu success और यहाँ पर करें title तो asu success इस ट्रिंग में लिखना है asu cc success यहाँ पर मैंने success दिया else मैं भी यहाँ ऐसे लिख दो यह bracket की जरूरत भी नहीं है अब आप चाहूं तो क्योंकि single line statement यदी रहता है तो ब्रेकट की जरूरत नहीं होती और मैं यहाँ पर single line statement यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यह success message के पर हम क्या करेंगे err message तो यदि यह return true करेगा तब तो यह success message आ जाएगा और यदि return true नहीं करेगा तो यह error का message आ जाएगा अब देखो आप लोग कि यह method जहां जहां पर मैंने message present करने का काम किया जैसे login में किया हूँगा register में किया हूँगा जहां जहां message के काम किया हूँगा आप इस code से आप उसको replace कर देना मैंने इसलिए छोटा code थोड़ा लिखना चाहँ पसंद किया इस code से आप replace कर सकते हो अब मैं क्या करूंगा अब जह सीधा मैं आऊंगा यहां पर manage student पर और मैं program को करूंगा run program को run करूं इससे पहले मुझे कुछ exam server चालू कर रहा है चाहिए नहीं तो आ जाएगा error इस्टार्ट यह दूनों इस्टार्ट हो गया अब मैं इस उपर देता हूँ रहा है अब फोटो सेलेक्शन के लिए कह रहा है मैं फोटो सेलेक्ट कर लेता हूँ यह से क्यों फोटोग्राफ सा रहा है लगता है हमने अब देखो यह फोटो किसी कमार सीट है चलो कौन साल नाह है नेम एसी एम इमेल फादर ने बीस यह ठीक है बीस यह पढ़ेगा यह हो गया इन डेट आफ वर्थ यह ले लिए डेट वर्थ यह कई से हो सकता है भई खर डेटा जब फेक ही रखना है तो क्या फरक पड़ता है एस्टी ठीक है इस्टी रह भी तो एक दो दीन चार्पांच्छ सब्सक्राइब करें तो यही फोटो मैं ले लेता हूं सारे ऐसे आप यूज़ भूल डेटा सेलेक्ट करना मरजी हो तो मैं यही ले लेता हूं फूरा मुझे तो फेक डेटा सिर्फ अन्टर करना है एड्रेस आई अडिया इस्टेड़ चाथ 1 तीस अगर्ड डिस्टिक बल्रामपुर हो गया क्लिक कर देता है सेव पे देखो शेप का इक ना रहे क्या बाथ है इसी को फिर से सेव कर दीए फिर से सेव हो गया कुछ इसमें डे प्रीमेल चेक कर देते हैं ऐसा फिर save कर दिया मैं ज्यादा data save बस कर रहा है अब एक काम आख हो रहा है ना देखो save पे click कर रहा है तो save का message आ रहा है keakर दे रहा है इस data खाली भी तो होजाना चाहिए इस पे भी हम काम करेँगे later on लेकिन आभी नहीँ डाटब प्रेजेंट होता है जब इस फॉम का अबजेक्ट और बनना सुरूँ हो जाता है तब यह मेथड चलता है और फिर जाकर के हमारा डेटा डेटाबेस से लोड होता है और दिखाई देता है फॉम पे तो यही कारण था कि हमने फॉम जब ओपन कर रहा था तो ओपन के समय पे डेटा लोड कर दिया था उसके बाद में डेटा लोड नहीं किया अब डेटाबेस जैसे फॉम लोड होगा यह देखो इतना सारा डेटा आ गया तो यह फॉम जब लोड होने लगता है मतलब लिसनर का कंश्रक्टर चलता है तब डेटाबेस से डेटा आता है और यहां पर इसो करता है लेकिन जैसे ही हम इस फॉर्म पर click करते हैं और Save button पर क्लिक करते हैं तो data तो database में चला जाता है लेकिन ओ data दूबार यहां पर इस प्राबलम को solve करता है यह देखो Multiple records select हो रहा है तो यह सही नहीं है दूसरे टेक्निक यह double click कर देना है तो एडिटेबल हो रहा है या है तो इस problem को भी हमें solve करना चाहिए कैसे करेंगे करते हैं क्या problem create करता है चुप रहे हैं और इसको तो छुप रहे हैं फाल तो कहला कर रही देदा चलो चलते हैं एक और यूटिलीटी में मैं आता हूं राइट लिक नियू एक यहां पर और इंटरफेस बनाते हैं किसके नाम से कंपोनेंट के नाम से मैं इंटरफेस यहां पर इसलिए बना रहा हूं क्योंकि मुझे ऑब्जेक्ट वगर बनाने का जुरूत नहीं है विंडोज अप्लिकेशन है अब देखो यहां पर कुछ कामण करते हैं यहां पर पॉब्लिक स्टैक्ट वाइट नहीं जे टेबल जे टेबल रिटन करने वाला है यह और यहां पहर कर देंगा, get table, या j table, कुछ भी हम नाव रख सकते हैं, j table, j table ली नाव रख देता होजोगी, इस तरह से हमने बना दिया, ऐसे, अब हमें क्या करना है, j table को अबजेक्ट create करना है, j table, j table, table, equal to new j table, जे टेबल इतना करा अब यहीं पर मैं कर्ली ब्रेसे से स्टार्ट करता हूँ ऐसे कर्ली ब्रेसे यह अनोनिमस तरीका है और यहां पर एक मेथड को मैं ओवर राइड करूँगा पबलिक बुलियन बुलियन रिटन टैप उसका है इज सेल एडिटेबल सेल एडिटेबल एक मेथड है अगर एक इस्पेलिंग सही होगा तो काम करेगा इस्पेलिंग सही नहीं होगा तो एरर आएगा जब एरर आएगा तो हम प्राब्लम स्वाल करेंगे इडि होना चाहिए इडिटेबल चलिए इंट इसमें पैरामिटर से इंट रू डाल देंगे और फिर इंट कॉलम डालेंगे इसको यहां पर बनके रेडि है अब सिर्फ इतने से क्या होगा हमारा से जो एडिटेबल है वो नहीं होगा आप कहोगे कैसे मैं दिखाता हूं कैसे सबसे पहले मैं यहां पर रिटर्न कर देता हूं इसको जी टेबल को और मैं आँगा यहां पर मुझे कहां पर आना चाहिए मैंने स्टूडेंट के अंदर आँगा और अब आप देखो यहां पर मैंने इस्टूडेंट लिस्नर है तो मुझे लिस्नर नहीं चाहिए मैंने इस्टूडेंट वाला क्लास चाहिए यहां पर देखो मैंने जे टेबल का अब्जेक्ट बनाया है अब इसको यहां से आप करिए गाइब और आप करके क्या करेंगे हम component देखो utility वाला इंटरफेस कॉल करना component. expected अब क्या हो रहा है कि इसमें thunderstorm कोडे करेगा benchmark जैसे मान लो काफी code लिखोंगा पहला चीज तो यह हो गया दूसरा यह हो गया कि जहां जहां पर मैं जे टेबल यूज़ करूंगा हर जगा मैं चाहूंगा कि मेरा एक डिजाइन का दिखाई दे वह एडिटेबल ना हो तो क्या होगा कि यह हमारा code जो रियूज़ेबल हो जा कि यह देखो अब डबल क्लिक चाहे मैं कितना कर लूँ कुछ होई नहीं रहा है वे देख लो लेकिन multiple selection हो रहा है color वालर भी इसका थोड़ा changes करको दिखाता हूं मैं तो मैं आँगा component में सबसे पहले multiple selection हो रहा उसको मैं बैयन करता हूँ तो set multiple selection mode कुछ है option set selection mode आप यहां पर देखो तो set selection mode है और यहां पर क्या मांग रहा है select selection model का object मांग रहा है object नहीं मतलब है list selection mode interface है यह अब यहां पर जाएंगे फिर dot लगाएंगे तो यह बोल रहा है multiple या फिर single interval selection single selection मेरे को single selection चाहिए जी कर दिया single selection list selection अखिर इसको समझ्या क्या हो जाए है मैंने तो लगवाग मेरे मुझे लगता है कि मैंने ठीक ही रखा है set selection model यह ठीक है model नहीं होगा mode होगा वही गलत कर रहा था मैं इससे क्या होगा कि single selection होगा row की height भी मैं चाहूं तो थोड़ी बढ़ा सकता हूं क्योंकि यह बहुत जो है चिपका नजरा रहा है यह row की यह थोड़ी सी height क्योंकि row की height थोड़ी जादे हो तो थोड़ा ठीक लगे तो मैं सारा का में कई साथ करता हूं जो जो मुझे styling करना है table.set row height row height है selection allow बहुत सारा method मैं सिर्फ हाइट डाल रहा हूं और यहां पर क्या देदो मैं 32 23 देता हूं यह साथ ठीक रहेगा एक बार ट्राइब करते हैं कैसा आएगा यह देखो इतना हाँ यह लगबग ठीक है फॉंड को भी थोड़ा चाहिए तो हम बढ़ा कर सकते हैं header वगरों को भी change करता हूं मैं थोड़ा heading ठीक लगे तो heading के लिए यह जे टेबल हेडर लेना परेगा h-e-e-e-r और इधर पर टेबल डॉट गिट हेडर यह देखो गिट हेडर में थर से हेडर हमने return कर लिया अब हम क्या करेंगे अब हेडर को हम डिलाइन कर सकते हैं header का मतलब column पार्ट है column को मैं करूंगे डिजान समझर बात तो इसका sit background color में background आ गया अब background color में चाहता हूं black हो तो c यह देखो यहां पर c color मांग रहा है c o yellow dot black कर देता हूं यह देखो black हो गया पूरा black कर दिया मैं black करने के बाद मैं foreground text को white चाहता हूं तो foreground इसे हो जाएगा दोर्ट सेट फूर ग्राउंड एक फूर आरी फूर ग्राउंड तो एलो आर डॉर डॉर गार्ट कर दिया जा है वाइट ही ठीक लिए इसमें थोड़ा मैं टेश्ट करता हूं देखता हूं कैसा अभी आ रहा है व्यूव यह देखलो आप इस तरह का पूरा भी वार आए भी ठीक है कोई बात नहीं इसको बॉल्ड भी किया जाए तो थोड़ा और मज़ा है तो चलो फॉंट होगर अभी हम सेट करके बॉल्ड करते हैं है एडर डॉटल दोडव विट्वांट करण सिट फॉंट हुए मैं क्टी फॉंट प्माद और और अपन कर दोंगा है और और ये से कर दूँगा और हुदक करेंगा पूंट के न्स्ट कर सब्लाइब दोग मैं पिर कॉमा दूँगा, font.bold कर दूँगा, यह constructor है तब मैं call कर पा रहा हूँ, यह font class का मैं open कर देता हूँ, यह देखो, यह constructor यहाँ पे बना हुआ है, तब मैं call कर पा रहा हूँ, यदि constructor नहीं बना होता तो call नहीं कर पाते हैं, कहां पर गया मैं, यह, sensory board कर देता है, इसको, इसकी size भी हम कुछ दे सकते हैं, 15 दे देता हूँ size, यह देख लो, अब इसी मैं click करूँगा, open declaration दे देखो, constructor है इसमें, string में font का name मांगा जा रहा है, style में मांगा जा रहा है, size मांगा जा रहा है, और मैंने वही यहाँ पे pass किया है, आपको यहाँ पे भी मैं create करके दिखाता हूँ, font, यह देखो, मांग रहा हैं आपे, name int style, तो यही मैंने call किया है, यह जो sensory, आप font bold देख रहा यह देखो, bold का मतलब 1 होता है, plane का मतलब 0 होता है, italic का मतलब 2 होता है, तो यह internally जहें, number से ही call होता है, तो मैं इसको इतने ही पे छोड़ता हूँ, फिर से right click करके, run करके, एक बार देखना चाहूँगा इसको मैं, मैं directly code पूरा लिख देता है, यह देख लो, font थोड़ा changes आ रहा है font में, मैं directly code लिख देता हूँ, लेकिन मैं एक एक line में इसलिए मैं ऐसे दिखा रहा हूँ ता कि आपको समझ होगी, किस line का मतलब क्या है, थोड़ा इसमें समय लगता है, पर it's okay, table का भी मैं set font करी सकता हू font.set, font a4nt, set font, table का font क्या कर दिया जाए, सारा font भाई कर दिया जैसे अन सेरिफी, तो मैं यही copy करूँगा, और यही font इसमें set कर दूँगा, बस bold के जगह पर क्या कर दूँगा, plain कर देता हूँ, plain text कर देता हूँ, plain के जगह पर यदि आप चाहें, तो 0 है न, 0 भी पास कर सक देखते होगा, यकिन नहीं हो रहा है क्या, चलो, इसको कट करके 0 में पास करके दिखा लेता हूँ, यह देख लो, तो इंटरन हमें समझने के लिए जो है किया गया है, यह 0 हो चुका है, रन, यह देख लो, अब जीरो की यहां हो तो यह plane हो चुका है, देखो, एक काम और हम करते हैं, कि जहां पर select हो रहा है, तो select हो रहा है, वो पूरा black हो जाए, इसी तरह का design, heading जैसा design बन जाए, selection वाले मैं चाहता हूँ, तो यह भी हम कर सकते हैं, कैसे, बड़े ही आसानी के यहां है, यहां है, जैसा पहले था मैंने कर दिया, नहीं छेड़ खानी कर रहा हूँ, मैं कुछ, table.set, selection background, यह देखो, selection background है, color black कर दूँए, yellow dot, black, यह black हो गया, अब इसका foreground को मैं white करूँगा, ताकि black कर दूँए, और यहां पर कर दूँगा, foreground, foreground हो गया, अब इससे जाद हम कुछ ना करेंगे भई, यह इतना करना था, हमने कर दिया, यह देखिया, इस पर click किया, तो यह देखो, इस तरह का रहा है, चाहें तो आप कुछ और भी color set कर सकते हो, जैसे heading है, green वगरा, जैसे black है, तो black है, तो मैं green कर दूँ, orange कर दूँ, तो यहाँ पर देख लो, है orange, लेकिन मैं जो था, मैं छोड़ देता हूँ, black ही रहने दे रहा हूँ, तो अब आप देखो, मैंने code करते करते ना, इतना लंबा code लिख दिया है, मैं यहाँ पर, सारा white space खतम कर दूँगा मैं, अब आप देखो, कि इतने line का code मुझे लिखना पड़ा है, किसलिए लिखना पड़ा है, तो सिर्फ grid view control मतलब j table के, j table को थोड़ा सा ठीक ठाक दिखाने के लिए, यह देखो, j table का जो है, ठीक ठाक ठोड़ा look देने के लिए, मुझे इतना काम करना पड़ा है, तो अब मैं क्या चाहूंगा, कि जो look इस j table को मिला है, वो सारे look, वो सारे j table को मिले, मतलब जैसे यहाँ पे सिर्फ इस student module है, अगर staff module होता, तो उसमें भी j table होता, तो उसका भी look मैं ऐसा ही देना चाहता, तो यदि ये method नहीं बनाया होता, यहाँ method यदि नहीं बनाया होता, तो ये सारा code मैं क्या करता, ये सारा code जो है मैं, यहीं पे नीचे line पे लिखता, इस तरह से, इस तरह से लिखता, लेकिन मुझे नहीं लिखना सारा कुड़ इस तरह से तो मैंने क्या किया है इसी तरह से एक method call कर लिए अब जहाँ जहाँ पर मुझे जे टेबल चाहिए बस एक method call करूँगा और इस तरह का design बनके मिल जाएगा तो ठीक है चलिए मिलते हैं अगले चप्टर में कि इतना टाइम के जोगा इतना टाइम के जोगा